हेलो एब्रिवन स्वागत करती हूँ आप सभी का फूड फ्रोम माई किचन में आज हम बनाएंगे मुंबई की स्ट्रिट स्टाइल तवा पुलाओ जो खाने में बहुत स्वादिश्ट होती है और हम इसे बिलकुल आसान तरीके से बनाएंगे तो यह मैंने लंबे दाने वाल चावल बनाते हैं और उसकी पानी को स्ट्रेन कर देना है तो यह मैंने कुछ सबजियां ले लिए गाजर मटर आलू और शिमला मिश आलू को मैंने बॉयल करके चुटे-चुटे टुकडे कर लिए तो आप भी ऐसे एक आलू को उबाल ले चुटे-चुटे टुकडों में क मेरा गर्म हो रहा है तो मैं इसमें मक्षन डाल दूंगी मक्षन से इसका स्वात बहुत अच्छा आता है आप जरूर डाले तो हम ना आज इसे बहुत आसान तरीके से बनाएंगे तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद तो यह मैंने थोड़ा से जीरा ले लिया है जीरा तड़क जाए अच्छे से तो जीरा हमारा तड़क रही है रेसीपी बहुत चटपटी होती है आप इसे लंच बॉक्स में भी कहीं ले जा सकते हैं यह खाने में बहुत मज़ेदार होती है और हल्थी भी होती है खूब सार यह मैंने एक प्याँच को ऐसे बारिक चॉबड करके ले लिया है मेरा प्याँच थोड़ा हल्का भूण जाए यह जो रेसीपी है इसमें सबजीयों की भूनाई बहुत माईने रखती है तो आप इसे द्यान से देखे तो यह मैंने प्याँच को हलके आतों से भून लिया अब मैं डालूँगी इसमें सिम्बला मिर्च हमें प्यांच के आदा भुनने तक के बाद ही सिम्बला मिर्च डाला था कि दोनों साथ में भुने और सिम्बला मिर्च सॉफ्ट हो जाए तो मैं ये डाल दूंगी, अच्छे से सिमलामिच को ऐसे मिक्स कर लूँगी डालके तो ये मैं मिक्स कर लेके, इसके बाद मैं नमक डालूँगी इसमें थोड़ा सा ताकि वो सॉफ्ट होने में सिमलामिच को आसानी है तो मैंने नमक डाल दिया, मैं एक बार और चला लूँगी और इससे हम ढखकन से 10 मिनट के लिए ढख देंगे 10 मिनट में हमारा सिम्ला मिशना सॉफ्ट हो जगा इसके लिए हम इसे 10 मिनट के लिए ढखेंगे 10 मिनट के बाद हम ढखकन हटा के देखेंगे तो देखे यह स्टीम से पक गया है तो थोड़ा सौफ्ट हो गया है प्याज और सिम्ला मिश तो इस टाइम पर हम गाजर डालेंगे सबी सब्चियों का पकनी का टाइम तो अलग-अलग है ना तो हमें थोड़ा गाजर क्रंची चाहिए तो हम इसे बाद में डालेंगे तो अब हम गाजर के साथ इसे अच्छे से मिक्स करके भूनेंगे तो यह मैं मिक्स कर रही हूं आप भी इसी प्रोसेस से बनाए आपकी तवा पुलाव बिलकुल मुंबई स्ट्रिट स्टाइल बनेगी और खाने में आपको बहुत पसंद आएगी आपके बच्चों को भी पसंद आएगी बच्चों को आपको सबजियां खिलानी हो ना तो यह रेसिपी बेस्ट है तो यह मैंने डग दिया है पांच मिनट के लिए पांच मिनट के बाद देखिए हमारा सारा सबजी तोड़ा सॉफ्ट हो गया तो मैं इस टाइम पे इसमें टमाटर डालूंगी टमाटर इस रेसिपी में जरूर डाले क्योंकि तवा पुलाव में जो टमाटर का टेस्ट है वो तवा पुलाव के टेस्ट को और अच्छा बनाता है तो आप तवा पुलाव बनाने के टाइम पे टमाटर बिल्कुल इसकी इपना करें और मैं डालूंगी इसका में इंग्रिडेंट पाव भाजी मसाला पाव भाजी मसाला अभी मैंने डाल दिया फिर मैंने यह हल्दी डाल दिया है, हल्दी डालने के बाद, मैं इसे एक बार मिक्स कर लूँगी, पाव भाजी, मसाला और हल्दी के साथ, ताकि मसाले और सबजी अच्छे से मिक्स हो जाए, तो अब मैं इसमें बॉयल आलू की जो मैंने चुटे-चुटे टुकडे करके रखे थे न, वो डाल तो इसलिए मैंने इसे लास्ट में डाला, तो मैं इसे एक बार मिक्स कर लूँगी, मिक्स करके थोड़ा सा भून लूँगी, दो-तीन मिनट, उसके बाद मैं डालूँगी, यह कश्मीरी लाल मिर्च है, कश्मीरी लाल मिर्च से इसका कलर बहुत अच्छा हैगा, आप भी जरूरी है, तो यह मैंने मिक्स कर लिया, मेरी सबजी बन गई है, तो अब मैं इसमें लास्ट में मटर डालूँगी, यह फ्रोजन मटर है, आप थोड़ा पहले डाले, जिसमें हमने तेमाटर डाला तो आप उसी टाइम पर डाले, क्योंकि फ्रोजन मटर बहुत जल्दी प क्योंकि आपको फिर मिक्स करने में परिशानी होगी, जो इस्ट्रिट में बनाते हैं, वो तो उनका तवा बड़ा होता है, वो बहुत हाई हीट पर बनाते हैं, तो इसके वज़़े से वो एक साथ दालते हैं, पर हम घर पे तो इतना बड़ा तवा हमारे पास होता नहीं है तो यह मैं थोड़ा-थोड़ा चावल डालके मिक्स कर रहे हूं, यह जो प्रोसेस है ना, इससे आपके चावल टूटेंगे भी नहीं और यह अच्छे से एकदम मिक्स हो जाएगी, तो यह मैंने फिर दुबारा डाला, मैं अच्छे से मिक्स करूँगी, यह देखे मेरा ज करें blueberry निम्भू करति अनीज कर्लीन ज़ rallies लास ल इंगी, सिर्ट정न के निम्भू को नकीन की सब्सक्रीज है. तो यह मैंने डाल दिया है, मेरा तवा पुला और रेडी है, तो मैं आपको अभी सर्व करके दिखाते हूं, यह खाने में बहुत स्वादिश्ट होती है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर कर और कॉमेंट सेक्षन पर मुझे कॉमेंट करें, मुझे से कुछ और रेशी पीछे यह तो भी मुझे कॉमेंट करें, यह देखें चावल का एक एक दाना खिला-खिला और इसका कलर भी अच्छा है, तो बहुत ही बहतरी है, आप एक बार जरूर ट्राइ करें, तो इसे मैं ने सर्व किया है प्याज के साथ और निम्बू के साथ, बीच में मैं ऐसे धनिया पत्ता रख दूँगी, थैंक्यू फोर वाचिंग